मोबाल में केंद्री मंत्री प्रहलाद पटिल ने कोरोना को लेकर प्रधान मंत्री द्वारा शुरू किये गए जन जागरन जन जागरुकता अभियान को लेकर कहा कि प्रधान मंत्री ने जो अभियान शुरू किया है इसमें जनता की भागिदारी सुनिश्चित होना चाहिए जब तक कोरोना की वैक्सीन नहीं आती तब तक सतर्ग रहे देश के प्रधान मंत्री आदेने नंदर मूदी जी ने इसी बात को ध्यान में रखते हुए एक जन आंदूलन की सुरुवात की है यह जागरन अभियान आंदूलन बने यही देश के लोगों से बिनम्र अपील है तीन ही साउधानिया हैं जब तक वैक्सीन नहीं है जब तक कोरोना की दवाई उपलब्द नहीं है हम मास्क लगाएं साध्यकस्थान पर दोगस की दूरी का पालन करें और जब भी हम बाहर से कहीं आएं तो अपने हाथों को सावन से धोकर इस संक्रमण से दूर रहने के लिए और परिवार और समाज को दूर रखने के लिए हम अपनी जम्मेदारी का निर्वहन करें ये जनान दुलन और चर्म पर पहुँचे जैसे पिछले छे महिने हमने अपनी जम्मेदारी के साथ में जापती में अपने कर्टब्यों का निर्वहन किया है नए सरे से हम अपने इन कर्टब्यों का फिर से मूल यांकन करें और उनका किरियान में करें जीवन में पालन करें यही प्रार्थना है बहुत बहुत धन्यवाद भारत मता की जैन खबरों में फिलहाल इतना ही लगातार न्यूज अपडेट्स के लिए देखते रहिए रुद्भाशी न्यूज